Hi friends, good evening. मेरा नाम माधुर्य है। Welcome to THE OPTION BOX. Let's start today's analysis. आज के दिन क्या हुआ, कौन-कौन से सेक्टर फोकस में थे। तो फ्रेंड्स, पहली बात तो आज का जो सेशन था वो एक प्रॉपर फ्राइडे वाला सेशन था और अ, जो आज हमें फॉल देखने को मिला है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पे एक बहुत बड़ी सी रेड कैंडल बनी है और अ, काफ़ी भयंकर आज हमें फॉल देखने को मिला अक्रॉस द बोर्ड। सारे सेक्टर्स में, सारे स्टॉक्स में बहुत भयंकर फॉल था। Bank Nifty, निफ्टी और सेक्टोरल इंडेक्स में हमें आज अच्छी खासी गिरावट काफ़ी दिनों बाद देखने को मिली। तो कहीं ना कहीं ये फॉल की शुरुआत हो चुकी थी दो तीन दिन पहले से, मैं आपको बता रहा था। जिस हिसाब से मैक्रो फैक्टर प्लेस्ड इन थे वो काफ़ी क्रूशल थे। जैसा कि डॉलर इंडेक्स हमारा 112 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। दो साल की अमेरिका की जो Bond यील्ड है, मतलब Bond पे मिलने वाला जो ब्याज है, वो तकरीबन चार परसेंट के ऊपर हो चुका है। यूरोप में रिसेशन के चांसेस हैं। तो इन सब मैक्रो फैक्टर के बीच में निफ्टी का टिक पाना काफ़ी मुश्किल था। और जिस हिसाब से कल रुपी में गिरावट आई रिकॉर्ड लेवल पे, एक ही दिन में हम सीधे 80 से 81 पे पहुँच गए, जो कि और खतरे का साइन था, जहाँ पे आरबीआई भी रुपी को नहीं बचा पाई। इन सब के चलते आज जो इसका डोमिनो इफेक्ट था वो आज हमें अपने इंडियन इक्विटी मार्केट्स में देखने को मिला। तो सबसे पहले डेली चार्ट की बात करते हैं। डेली चार्ट पर मैंने आपको कल कुछ सपोर्ट्स दिए थे, सत्रह हज़ार चार सौ उनतीस, सत्रह हज़ार तीन सौ पैंतालीस, दोनों ही सपोर्ट तोड़ दिए मार्केट ने और मार्केट दोनों सपोर्ट तोड़ के दोनों सपोर्ट के नीचे बंद हुआ है। कल हालाँकि मैंने आपसे कहा था कि जैसे ये डोजी का लोड टूटेगा तो ये दोनों सपोर्ट्स कल ही के दिन में, मतलब आज के दिन में देखने को मिल सकते हैं। अगला सपोर्ट कहाँ आ रहा है फ्रेंड्स? अब अगला सपोर्ट आ रहा है हमारा 17,180 के ऊपर। तो मैं आपके लिए मार्क कर देता हूँ ये वाला सपोर्ट 17,180। अब अगला बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर फ्रेंड्स ये वाला जो सपोर्ट भी ब्रेक हो जाता है, अगर मार्केट 17,180 सपोर्ट ब्रेक कर देता है, तो देन हमें यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा के देखना पड़ेगा कि अगला मार्केट के लिए क्रूशल सपोर्ट क्या है। तो ये जो स्विंग लो था, यहाँ से मैं स्विंग हाई तक ये प्रोजेक्शन को खींचता हूँ, तो जो अगला जो लेवल निकल के आ रहा है वो 38% रिट्रेसमेंट का होगा, जो कि निकल के आ रहा है 17,003। तो 17,003 भी एक तरीके से जो 17,000 का लेवल है वो मार्केट के लिए साइकोलॉजिकल लेवल की तरह वर्क करेगा। तो यहाँ मैं वर्क लिख देता हूँ 17,000। 17,000 ब्रेक हुआ तो कहाँ आएँगे, 16,654। तो यहाँ पे दो बड़े-बड़े गैप्स भी आप देख सकते हो, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ।
काफ़ी दो बड़े-बड़े, अ, निफ्टी में गैप्स छूटे हुए हैं। एक गैप तो हमें यहाँ पे दिख रहा है, मैं आपको ये सर्कल करके बताता हूँ तो आपको क्लियरली विजिबल रहेगा मैं किस गैप की बात कर रहा हूँ। तो अभी तक मार्केट ने ये गैप फिल नहीं किया है, तो एक गैप ये, ये है, एक गैप यहाँ पे है और फिर एक गैप यहाँ पे है, चौथा गैप यहाँ पे है। तो अभी भी निफ्टी को नीचे में चार गैप फिल करना बाकी है। आज वीकली भी, अ, एक, मतलब क्लोज हो चुका है, आज शुक्रवार था, फ्राइडे क्लोजिंग के दिन हम वीकली चार्ट्स देखते हैं, तो वीकली चार्ट्स के हिसाब से अगर बात करें तो एक तरीके का डबल टॉप पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। तो पहला टॉप ये था जो कि अप्रैल में हमने बनाया था, दूसरा टॉप ये जो अभी दो हफ्ते पहले बनाया था। तो ये जो दो चीज़ें हैं ये एज ए डबल टॉप की तरह यहाँ पे वर्क कर रही है। तो सपोर्ट अभी भी यही रहेगा 17,180, और अगर ये टूटता है तो 17,000 तक हम मार्केट में आने वाले दिनों में देख सकते हैं। कल के दिन में मैंने आपको एक चैनल ड्रॉ करके बताया था और बताया था किस तरीके से मार्केट, अ, चैनल में ट्रेड कर रहा था। मैंने ये भी बोला था कि अगर मार्केट ये फर्दर चैनल के अंदर आ जाता है तो we can expect a major fall. तो दिन भर मार्केट सबसे पहले तो जो सपोर्ट लेके ऊपर गया था चैनल की लाइन के तकरीबन यहाँ पे, तो आज खुलते से ही मार्केट नीचे गया, दिन भर ये चैनल के अंदर ट्रेड करता रहा और फाइनली चैनल को थोड़ा सा ब्रेकडाउन दिया और फिर फाइनली चैनल के अंदर आके ये क्लोज हमारा हो चुका है। पाँच मिनट चार्ट की बात करें तो ये पाँच मिनट का चार्ट है, दोनों चैनल्स की लाइन डिलीट कर देता हूँ मैं आपके लिए। चैनल्स बाय the way बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं ट्रेड करने के लिए। तो एक बड़ी सी रेड कैंडल के साथ शुरुआत हुई, तकरीबन थोड़ी ही देर में सवा नौ से लेके नौ बज के पैंतीस मिनट में, बीस मिनट में ही जो 618 से हम लोग चार सौ अड़सठ के लेवल पर आ चुके थे। तो डेढ़ सौ पॉइंट की गिरावट हो चुकी थी। थोड़ा बहुत यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ, बट जिस हिसाब से डाउ फ्यूचर्स दिन में भी डाउन थे, मैं आपके लिए कंसोलिडेशन बना देता हूँ। ये जो फ्रेंड्स कुछ ट्रेड रहते हैं, मतलब आज जो हमने जो अपने कुछ, अ, मेंटीज है उनको जो सजेस्ट किया था कि किस तरीके से मार्केट में फॉल आ सकता है ग्लो-, अ, ग्लोबल मैक्रो फैक्टर के थ्रू, तो उनका आज भरपूर फ़ायदा उठा और हम लोगों ने आज के सत्र में काफ़ी अच्छा पैसा बनाया है। तो ये जो कुछ एक लेवल था, इस, इस जो पैटर्न बोलते हैं इसको हम बोलते हैं डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। तो डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न एक मंदी का पैटर्न होता है। तो मंदी के पैटर्न के बाद आप यहाँ पे बहुत अच्छी एंट्री ले सकते थे। आप यहाँ पे भी एंट्री लेते तो तकरीबन सत्रह हज़ार, अ, थ्री एटी फोर से आपको सेवनटीन थाउजेंड टू नाइन्टी एट, तो तकरीबन सौ डेढ़ सौ पॉइंट आपको यहाँ पे भी मिल जाते। तो ये तो हो गई फ्रेंड्स निफ्टी की बात। वीकली चार्ट पे भी, अ, थ्रू आउट एक जो आज की कैंडल की वजह से एक जो क्लोजिंग मिली है, बहुत सॉलिड कैंडल बनी है और एक तरीके से ये शूटिंग स्टार कैंडल स्टिक का एक फॉर्म ले रही है। आरएसआई भी 60 के लेवल पे टच करके नीचे आ गया, जो कि बता रहा है कि मार्केट फिलहाल अभी बुलिश नहीं है। तो अगर आप या तो कैश में, अ, रख सकते हो, मतलब कै-, कैश अपने पास बचा के रख सकते हो, नीचे लेवल पे आप एंट्री करने का सोच सकते हो, या तो फिर आप पुट ऑप्शन के थ्रू मार्केट में ट्रेड कर सकते हो। bank nifty की बात करें तो bank nifty में तो और भी हालत बेकार थी, क्योंकि जिस हिसाब से बैंक निफ्टी में ये जो डबल टॉप देखने को मिला है, जो ऑल टाइम हाई था, जो दो हफ्ते पहले हमने छुआ था ऑल टाइम हाई तकरीबन 41,820 का, और ये जो डबल टॉप जो यहाँ पे लगा है, मैंने आपको थोड़े दिन पहले बताया भी था कि किस तरीके से गोल्ड के चार्ट में भी इस तरीके का डबल टॉप हमें देखने को मिला था। आप मेरे प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हो किस तरीके से मैंने गोल्ड और बैंक निफ्टी की वहाँ पे एनालॉजी दी थी कि गोल्ड में भी इस साल यही हुआ था, सेम काफ़ी दिनों का कंसोलिडेशन का हाई के पास आके गोल्ड किस तरीके से गिरा है और बैंक निफ्टी में भी अब ऐसा ही लग रहा है। तो डोजी बनी थी, डोजी कैंडल का लो टूटा। डेली चार्ट की बात करते हैं तो डेली चार्ट के हिसाब से भी जितने सपोर्ट थे सारे सपोर्ट फ्रेंड्स ब्रेक हो गए। मैंने कल बोला था जैसे ही कल ये सपोर्ट टूटेगा, इसके नीचे जाएगा, we can see further weakness in market. तो मार्केट ने ऑलमोस्ट अपने सारे सपोर्ट तोड़ दिए निफ्टी की तरह भी। तो अब जो अगला मेजर सपोर्ट निकल के आ रहा है बैंक निफ्टी के लिए वो हमारा निकल के आ रहा है, तकरीबन हमारा सपोर्ट आ जाएगा अब यहाँ पर, जो कि एक लेवल निकल के आ रहा है which is thirty nine thousand two fifty five. तो मैं उसको राउंड फिगर में कर देता हूँ, thirty nine thousand two fifty मैं इसको कर देता हूँ। इसके बाद जो हमारा सीधा जो अगला सपोर्ट निकल के आ रहा है वो निकल के आएगा सीधे हमारा सपोर्ट ये thirty eight thousand nine hundred. तो thirty eight thirty eight thousand nine hundred हमारा अगला सपोर्ट निकल के आ रहा है, 8,900। तो मैंने कल के वीडियो में बताया था जिस तरीके से मैक्रो फैक्टर स्ट्रांग नहीं है, मैक्रो फैक्टर से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत देखने को मिल रही है। तो आने वाले कुछ दिनों के लिए अब थोड़ा सा जो ट्रेड है वो थोड़ा सा ट्रिकी हो गया है। तो एज यूजुअल पाँच मिनट चार्ट की बात करें, गैप डाउन हुआ, गैप डाउन से भड़बड़ाकर निफ्टी गिरी, बैंक निफ्टी, और दिन भर थोड़ा सा साइडवेज ट्रेड चला। तकरीबन सवा दस से लेके साढ़े ग्यारह तक, बारह बजे तक साइडवेज ट्रेड हुआ और साइडवेज ट्रेड के बाद दोबारा एक फॉल देखने को मिला। ऑल्दो ये यहाँ पे जैसे निफ्टी में डिसेंडिंग ट्रायंगल बना था, मैंने बताया था यहाँ पे एक सिंपल एक रेक्टेंगल था, रेक्टेंगल का ब्रेकडाउन हुआ, ब्रेकडाउन के बाद हम लोग नीचे आ गए। तो बैंक निफ्टी में ब्रेकडाउन के बाद थोड़ी कम गिरावट देखने को मिली, निफ्टी में थोड़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। वीकली चार्ट मैंने आपको फ्रेंड्स बता ही दिया है, तो वीकली पे भी सपोर्ट्स फिलहाल यही रहेंगे 39,250, और जो अगला सपोर्ट है वो 38,900 का रहेगा, जो हमारा प्रीवियस ये जो ब्रेकआउट लेवल है ये भी कहीं इन लेवल्स पे आ रहा है। तो ये जो हाई था, ये हाई के अराउंड अब मार्केट कहीं ना कहीं अपना अगला सपोर्ट ले सकता है अगर 39,250 ब्रेक होता है तो। आरएसआई की बात करें तो आरएसआई थोड़ा सा बैंक निफ्टी का पॉजिटिव है, क्योंकि आरएसआई ने अभी तक 60 के नीचे क्लोजिंग नहीं दिया है। निफ्टी ने क्लोजिंग दे दिया है। निफ्टी काफ़ी ज़्यादा डाइवर्जेंस भी था निफ्टी के, मैं थोड़े दिन पहले बताया था किस तरीके से डाइवर्जेंस का सेटअप बना हुआ है निफ्टी में। बैंक निफ्टी में एक अभी स्ट्रॉन्ग बात यह है कि बैंक निफ्टी अभी भी आरएसआई 60 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो अगर मार्केट पलटता है, मार्केट पलट के थोड़ा भी ऊपर जाने का साइन देता है, तो सबसे पहले बैंकिंग शेयरों में आपको तेजी देखने को मिल सकती है। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें। मैंने आपको ये भी बताया था कि किस पर्टिकुलर स्टॉक की वजह से मार्केट में फॉल आ रहा है, तो वो स्टॉक का नाम था फ्रेंड्स रिलायंस। और जिस तरीके से हमने बताया था, आपको सपोर्ट लेवल बताए थे रिलायंस में कि रिलायंस की वजह से किस तरीके का मार्केट में जो है वो ब्रेकडाउन हो रहा है। मैंने आपको वीकली चार्ट बताया था, उसका डेली चार्ट भी बताया था। तो डेली चार्ट में मैंने आपको ये कहा था कि रिलायंस अपने 233 मूविंग एवरेज के नीचे कंटिन्यू चार दिन से क्लोजिंग दी है, और अगर ये लेवल टूटता है, जो कि लेवल टूटा आज 2480 का और 2480 का सीधे टूट के हम लोग आ गए 2430 पे, तकरीबन यही लेवल्स मैंने आपको उस दिन भी मेंशन किए थे। वीकली चार्ट की बात करें तो वीकली चार्ट में पहली बात तो डबल टॉप है यहाँ पर, मैं आपको क्लियरली दिखा देता हूँ। ये डबल टॉप पैटर्न है जो थोड़े दिन पहले भी डिस्कस किया था मैंने। डबल टॉप पैटर्न मंदी का पैटर्न होता है, डबल टॉप पैटर्न जब भी बनता है उसके बाद मंदी आती है, most of the time, ninety percent of the time यही होता है। डबल टॉप पैटर्न की नेकलाइन फिलहाल यहाँ पे प्लेस्ड है, इसके बाद नेकलाइन आएगी यहाँ पर, तो ये हमारा लेवल निकल के आ रहा है 2375। अभी स्टॉक चल रहा है 2439 पे। इसके अलावा कौन सा पैटर्न बन रहा है फ्रेंड्स, एक और बहुत अच्छा पैटर्न बन रहा है, मैं आपको लाइन चार्ट पे दिखाता हूँ। इसमें बन रहा है हेड एंड शोल्डर पैटर्न। तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न थोड़ा सा यहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा, बट अगर टेक्निकली बहुत ध्यान से अगर आप देखोगे तो आपको इसमें multiple head and shoulder pattern दिख जाएंगे। तो सबसे पहला हेड एंड शोल्डर पैटर्न तो यहाँ पे बन रहा है फ्रेंड्स। ये था मेरा हेड, मैं इसको मेंशन कर देता हूँ, ये मेरा हो गया हेड, ठीक है। फिर मेरा, आप बताओ लेफ्ट शोल्डर कहाँ है, तो मेरा लेफ्ट शोल्डर हो गया यहाँ पर, ये मेरा था लेफ्ट शोल्डर, तो मैं कर देता हूँ लेफ्ट शोल्डर। राइट शोल्डर मेरा कहाँ था, राइट शोल्डर मेरा था यहाँ पर। Head and shoulder pattern double top weekly पे, डेली पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न, इतने सारे मंदी के पैटर्न बन रहे हैं तो रिलायंस ऊपर कैसे जाएगा। नेकलाइन कहाँ थी, नेकलाइन थी यहाँ पर, मैं आपके लिए नेकलाइन बना देता हूँ, ये, ये थी मेरी नेकलाइन। और यहीं पे जो 233 मूविंग एवरेज था ये भी आ रहा था, तो हमें दो ट्रिगर मिल रहे थे मंदी के। एक तो 233 का जो मूविंग एवरेज है जो मैं पर्टिकुलरली देखता हूँ वो भी ब्रेक हो रहा था, प्लस हमारे डेली चार्ट पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी था, तो दोनों का घातक कॉम्बिनेशन हुआ और घातक कॉम्बिनेशन के बाद रिलायंस में हमें आज के सत्र में भारी भरकम गिरावट देखने को मिली। और बीते कई दिनों से मैं आपको ये वैसे भी बोल ही रहा हूँ कि रिलायंस जब तक वीक है मार्केट का ऊपर जाना बहुत मुश्किल है। अगर हम एक और थोड़े से इसको लंबी अवधि में ज़रा देखें तो लंबी अवधि में इसमें एक और हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है। तो इस, इस बार इसका हेड यहाँ पे है, एक शोल्डर यहाँ पे है, और ये जो पूरा स्ट्रक्चर बना है ये पूरा एक मेरा बन गया मेरा राइट शोल्डर। तो मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ एक बहुत लंबी अवधि का इसमें एक और हेड एंड शोल्डर पैटर्न का यहाँ पे निर्माण हो रहा है। तो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न ये था, यहाँ से ब्रेक, ब्रेकडाउन आया, क्लियर कट देख रहे हो आप, और एक ये बहुत बड़ा हेड एंड शोल्डर बन रहा है जिसके की नेकलाइन अभी 2375 पे है। तो अगर 2375 अगर लेवल टूटता है गलती से और रिलायंस एक या दो दिन चार दिन इस लेवल के नीचे ट्रेड करता है तो फिर रिलायंस का जो ये अपमूव है, जो इतने दिन से रिलायंस अप ट्रेंड में चल रहा है कंटिन्यू कोविड के बाद से हम देख रहे हैं, कहीं ना कहीं ऐसा फिर समझ में आएगा कि रिलायंस अपने अपमूव को अब नेगेट कर रहा है। उसके बाद बाईस सौ चालीस बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है फ्रेंड्स ये लेवल पे, और उसके बाद फिर तो हालांकि सपोर्ट्स काफ़ी हैं, उसके बाद 2180 पे भी रिलायंस पे अच्छा सपोर्ट है। सेक्टोरल इंडेक्सेस की बात करें कि यार सेक्टर क्या हुआ, और आज तो फ्रेंड्स कुछ भी बात करना मतलब बेकार ही है, क्योंकि जिस हिसाब से मार्केट में फॉल आया है, चाहे पीएसयू बैंकिंग स्टॉक्स हो या मीडिया स्टॉक्स हो या फिर दूसरे और कोई स्टॉक्स हो, सभी में चौतरफा गिरावट रही। निफ्टी पीएसयू इंडेक्स चार परसेंट के down, banking index, media three point five percent down, realty two point nine six, Nifty public sector enterprises two point seven seven, bank Nifty two point six seven, energy, private bank, financial services, across the board चौतरफा गिरावट थी फ्रेंड्स। मिड कैप की हालत बहुत ख़राब थी, दो परसेंट डाउन था, स्मॉल कैप की भी दो परसेंट डाउन था। Nifty pharma, Nifty FMCG relatively और निफ्टी आईटी ये अच्छा परफॉर्म, मतलब अच्छा परफॉर्म किया, मार्केट को आउट परफॉर्म किया, क्योंकि ओवरऑल मार्केट के रिलेटिव के मुकाबले ये कम गिरे हैं। जिसमें से दो सेक्टर तो बहुत ही पिटे हुए हैं, एक पहला तो निफ्टी आईटी और निफ्टी फार्मा, क्योंकि निफ्टी फार्मा ने भी इतने दिन से कोई रिटर्न नहीं दिया। निफ्टी आईटी में हम ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट का करेक्शन देख चुके हैं ऊपर से। एफएमसीजी, तो बेसिकली ये जो तीन सेक्टर होते हैं, ये तीन सेक्टर जब मंदी में ऊपर जाते हैं तो कहीं ना कहीं हम इनको सेफ हेवन्स बोलते हैं। सेफ हेवन्स क्यों बोलते हैं? मंदी कितनी भी आए आप अपना कंजम्पशन रोकोगे नहीं, ठीक है। मतलब जो आप साबुन यूज़ करते हो, जो दूसरी एफएमसीजी फास्ट मूविंग कंज्यूमर जो गुड्स हैं वो चीज़ें यूज़ करते हो, भाई मंदी कितनी भी आ जाए नहाना छोड़ोगे नहीं आप, दूसरी चीज़ें कंज्यूम करना तो छोड़ोगे नहीं। तो एफएमसीजी में कंटिन्यू जो सेल्स और जो बाकी चीज़ें वो कंटिन्यू बनी रहती है। आईटी फार्मा को भी एज ए सेफ हेवन देखा जाता है जब भी मार्केट गिरता है। ये नए लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जब भी मार्केट गिरे तो थोड़ा बहुत पैसा आईटी और फार्मा में हमें लगा के रखना चाहिए। बाकी तो क्या ही बात करें, ऑटो सेक्टर पस सारे टायर फुस हो गए आज ऑटो सेक्टर के, मतलब भयंकरी मंदी थी। बैंकिंग की तो बात करें तो ऐसा लग रहा है सब लोग शायद आज ही पैसा बैंकों से निकाल लेंगे। पंजाब नेशनल बैंक छः percent down, AU small finance bank पौने चार percent down, bank of Baroda चार परसेंट डाउन, कैनरा बैंक पौने छः percent down, across the board banking में गिरावट थी। एफएमसीजी में आईटीसी जिसका लोग काफ़ी मजाक उड़ाया करते थे, आ, भाई साहब 140 150 के लेवल पे कोई लेने को तैयार नहीं था और आज स्टॉक अपने लाइफ टाइम हाई के पास आके खड़ा हुआ है। तकरीबन 367 370 का इसका लाइफ टाइम हाई है, इसके पास खड़ा हुआ है। तो ओवरऑल एफएमसीजी में कम गिरावट थी। थोड़ा सा डिफेंस देख लेते हैं, डिफेंस काफ़ी दिन से बजिंग थीम थी, डिफेंस में भी भारी भरकम गिरावट रही। आईटी देख लेते हैं, आईटी में ठीक ठाक था। आईटी में जैसे आज लार्ज कैप को अगर छोड़ दे तो लार्ज कैप एक परसेंट से कम गिरे, Wipro, Infosys, HCL Tech, TCS, ठीक है। मिड कैप ने भी ठीक ठाक परफॉर्म किया। बाकी तो गिरावट जो मार्केट सबको लेके डूबता है तो फिर सारे शेयर्स एक साथ ही डूबते हैं। सीमेंट शेयर क्षेत्र जो इतने दिन से अपमूव में था, सीमेंट क्षेत्र में भी भारी गिरावट देखने को मिली। आईपीओ वाले स्टॉक्स देख लेते हैं, आईपीओ में कुछ हलचल हुई क्या? बाप रे, <coughs> भारी गिरावट आईपीओ में। कोई भी एक एंटनी वेस्ट हैंडलिंग को अगर छोड़ दें, उसके अलावा कोई भी ऐसा स्टॉक नहीं है जो हरे निशान में बंद होने में कामयाब हो पाया। केमिकल क्षेत्र पे थोड़ी सी नज़र डालते हैं क्योंकि केमिकल क्षेत्र भी थोड़ा सा स्ट्रांग रहता है रिलेटिवली टू मार्केट, तो केमिकल क्षेत्र में भी आज चौतरफा गिरावट हमें देखने को मिली। स्टॉक इन न्यूज़ की बात कर लेते हैं तो आज बहुत बड़ी खबर आ रही है कि टाटा ग्रुप ने आज सुबह सुबह एक अनाउंसमेंट किया है कि टाटा ग्रुप के जो मेटल रिलेटेड स्टॉक हैं, तो मेटल रिलेटेड स्टॉक कौन से हैं? टाटा स्टील, ठीक है, Tata Metaliks, Tata steel long products, TRF, ये जो जितने भी स्टॉक हैं इनका एक कंपनी टाटा स्टील में मर्जर कर दिया है। तो इससे रिलेटेड न्यूज़ आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। Tata steel, tin plate company of India, TRF, Tata Metaliks, Indian steel and wire ये लिस्टेड नहीं है, Tata steel mining and SNT mining company, ये तीनों जो कंपनी लिस्टेड नहीं है, इनका भी जो मर्जर है वो टाटा स्टील में कर दिया है। अब आगे चल के इससे क्या फ़ायदा होगा? एज सच कुछ बड़ा फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि इन सभी कंपनियों का अगर हम टोटल रेवेन्यू देखें तो वो टाटा स्टील के मुकाबले वन सिक्स्थ रेवेन्यू है। मतलब टाटा स्टील जितना प्रॉफिट और रेवेन्यू करती है उसका एक वन सिक्स्थ ही ये सारी कंपनियां रेवेन्यू कर पाती है। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इतना बड़ा कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। एक इम्पैक्ट ज़रूर पड़ सकता है एक स्टॉक में जिसका कि नाम है टाटा इन्वेस्टमेंट्स। तो आप देख रहे होंगे कुछ लोगों को एक खबर पता थी और खबर के चलते टाटा इन्वेस्टमेंट ने यहाँ पे जो ब्रेकआउट दिया था 1725 के लेवल पे ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट के बाद फ्लैग फॉर्मेशन हुआ था और 1725 से स्टॉक मतलब विद इन थोड़े ही दिन में, थोड़े ही दिन में मतलब ये मेरे ख्याल से छः तारीख की बात थी, छः सितंबर से लेके ये पंद्रह तारीख को इसने अट्ठाईस सौ का लेवल छू दिया, तकरीबन हज़ार पॉइंट चल चुका था। तो खबर के पहले ही कई लोगों को इस आ, मतलब खबर आने के पहले कई लोगों को इसकी जानकारी थी। पैटर्न वाइज बात करें तो अब तो खैर पैटर्न करने की कोई अब मतलब चूँकि मूव पूरा निकल चुका है तो अब कोई बात नहीं बनती है, बट बहुत सालों का तकरीबन एक से डेढ़ साल का ये जो कंसोलिडेशन है ये टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन ने यहाँ ब्रेक किया था और उसके बाद हमें स्टॉक में अच्छा उछाल देखने को मिला। तो स्टॉक अगर थोड़ा सा इन लेवल्स पे आता है, बाईस सौ तकरीबन इन लेवल्स पे आता है, तो स्टॉक में दोबारा आप एक छोटा सा एसएल लेके पोजीशन बनाने का ज़रूर देख सकते हो। दूसरी आज जो इंपॉर्टेंट खबर थी, महिंद्रा एंड महिंद्रा जो फाइनेंस है उसके शेयर्स में आज 10 परसेंट की गिरावट देखने को मिली। आपने शायद थोड़े दिन पहले खबर देखी होगी कि कैसे महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस के एक रिकवरी एजेंट ने ट्रैक्टर चढ़ा दिया था एक प्रेग्नेंट लेडी के ऊपर, जिससे वो लेडी की जान वहाँ पे चली गई थी। तो थोड़े दिन पहले मैंने टाटा मेटेलिक्स का यहाँ पे जिक्र, sorry Mahindra and Mahindra financials का जिक्र किया था। मैंने आपको बताया था किस तरीके से राउंडिंग स्ट्रक्चर बन रहा है। मैंने मेरे ख्याल से शायद 203 या 202 के लेवल पे इसको जिक्र किया था और आपको बताया था किस तरीके से 223 जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है ये इसके लिए बना हुआ है। तीन साल की जो ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट था और आप एग्जैक्टली देखो 223 226 से स्टॉक में जो गिरावट देखने को मिली है, तो एक ही दिन में स्टॉक तकरीबन 10 परसेंट दो सौ तेईस से गिर के सीधे 192 पे आ चुका है। तो ये वाला एनालिसिस जरूर चेक करना, मैंने किस तरीके से आपको शॉर्ट टर्म में एक अच्छा यहाँ पे रिटर्न वाली अपॉर्चुनिटी बताई थी Mahindra and Mahindra financial services में। तो आरबीआई ने इनके जो थर्ड पार्टी जो रिकवरी एजेंट है जिनके थ्रू ये लोग रिकवरी करते हैं लोन्स की, इस पे बैन लगा दिया है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ रही है, सोलर पीएलआई स्कीम जो अभी जिसकी घोषणा हुई है, इसकी वजह से एक स्टॉक है स्टर्लिंग एंड विल्सन, ये मेरे ख्याल से आज काफ़ी ऊपर था। तो एक बार हम इसका चार्ट देख लेते हैं क्योंकि इसका चार्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। स्टर्लिंग एंड विल्सन सोलर का ये चार्ट यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो चार्ट में कुछ खास बात नहीं है, मतलब डाउन ट्रेंड में था स्टॉक 2020 से कंटिन्यू, शायद यहाँ पे कहीं आईपीओ आया था, डाउन ट्रेंड में था, फ्लैग का ब्रेकडाउन हुआ था, नीचे गया ऊपर आया फिर नीचे गया। तो आज बहुत दिनों बाद एक कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट दिया है, बट अभी भी मैं अगर बात करूँ तो एज सच कोई ट्रेंड बहुत खास नहीं हुआ है। एक ट्रेंड लाइन ज़रूर इसने ब्रेक की है, ये जो ये वीकली चार्ट है फ्रेंड्स, ये ट्रेंड लाइन ज़रूर यहाँ पे ब्रेक की है, एक तरीके से ट्रायंगुलर पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है। बट मुझे ऐसा लगता है कि अभी स्टॉक में थोड़ा सा और हमें पेशेंटली वेट करना चाहिए। एक बार स्टॉक अपने इन लेवल्स तकरीबन 396, 407 के लेवल्स को अगर निकाल देता है, देन हम इसमें कुछ पोजीशन लेने का सोच सकते हैं, क्योंकि आज भी इतना बड़ा जो अपमूव आया है उसके बाद सेल ऑफ आ गया है। जो आपको विक दिख रही है, जो शेडो दिख रही है, स्टॉक ने हाई बनाया था 361 का, 361 के बाद सीधे 337 पे स्टॉक आ चुका है। तो अभी फंडामेंटली ऐसा लग रहा है कि इतनी ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं कंपनी में, तो मेरे हिसाब से अभी स्टॉक को अवॉइड करना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये था आज का पूरा एनालिसिस। मैंने आपको अगले निफ्टी banknifty के सपोर्ट्स बता दिए हैं, जिस हिसाब से मैक्रो पिक्चर है। मैंने थोड़े दिन पहले आपको डाउ फ्यूचर्स का भी चार्ट बताया था, लेट्स पुल डाउ फ्यूचर्स का वीकली चार्ट मैंने आपको बताया था यहाँ पे किस तरीके से head and shoulder pattern, rounding top pattern, उसके बाद हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बाद एक और हेड एंड शोल्डर पैटर्न का ब्रेक, ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन हुआ है। 2020 का जो लो थे, वो जो ट्रेंड लाइन थी, इतनी बड़ी ट्रेंड लाइन, ढाई साल की ट्रेंड लाइन को डाउ जोन्स जो कि अमेरिका का सबसे बड़ा इंडेक्स है वो ब्रेक कर रहा है। और मैंने जो टारगेट रखे, मेरे जो वर्किंग टारगेट है इस इंडेक्स के लिए, वो तकरीबन आ रहे हैं 29,395 पर। 29,850 ऑलरेडी हो चुका है। तो आप इसका भी मैंने आ, मेरे ख्याल से चार से पाँच दिन पहले इसका वीडियो शेयर करके बताया था कि डाउ जोन्स के पैटर्न से क्यों हमें डरना चाहिए। और फ्रेंड्स जो लोग ये बात कर रहे थे कि Indian stock market डीकपल हो गया है, फॉरेन की तरह अब नहीं चलेगा, हम में बहुत ताकत है, एक ही दिन में फ्रेंड्स सिट्टी पिट्टी गुम हो चुकी है इंडियन मार्केट की। और जिस हिसाब से आज Stock market गिरा है, भले ही धीरे धीरे फॉल था बट दिन भर गिरता रहा, स्क्रीन के सामने गिरा, तो ये बता रहा है कि जो बियर्स लोग थे वो बहुत ज़्यादा हावी हो चुके हैं दलाल स्ट्रीट पर। तो ये था डाउ डाउ जोन्स का चार्ट। थोड़ा सा डॉलर इंडेक्स पे भी नज़र मार लेते हैं कि डॉलर इंडेक्स क्या कर रहा है। तो डॉलर इंडेक्स मेरे ख्याल से 20 साल की ऊंचाइयों पे है। ये देखो फ्रेंड्स डॉलर इंडेक्स का चार्ट। तो जिस हिसाब से डॉलर इंडेक्स फ्रेंड्स ऊपर जा रहा है, ये मतलब बहुत ही ज़्यादा स्कैरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने तकरीबन अपना 2000 जो ईयर में जो लेवल था वो भी क्लियर कर दिया है। 1986 में ये लेवल था, मतलब रेजिस्टेंस थे, ये भी क्लियर कर दिया है। तो अब जो नेक्स्ट जो लेवल आ रहा है वो 113 निकल के आ रहा है डॉलर इंडेक्स के लिए। तो ये दोनों चीज़ें हमारे लिए मतलब काफ़ी ज़्यादा वरीसम है, जो इतने बड़े-बड़े कई सालों के बाद जो मैक्रो जो चीज़ें हैं उनमें ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन हो रहे हैं, इस वजह से हमें थोड़ा सा डरने की ज़रूरत है। दूसरा एक और बहुत ही मैक्रो फैक्टर होता है जो यील्ड होती है। तो बेसिकली यील्ड क्या होती है, Bond में जो आप पैसा लगाते हो तो जो आपको इंटरेस्ट मिलता है, जो कूपन रेट मिलता है, उसको हम लोग यील्ड बोलते हैं। तो अमेरिका में जो दो साल की जो Bond यील्ड है, मैं आपके लिए शायद यहाँ पे कुछ दिखा दूँ, अमेरिका की जो दो साल की Bond यील्ड है वो चल रही है चार परसेंट, और जो दस साल की जो Bond यील्ड चल रही है वो तकरीबन चल रही है तीन परसेंट। तो फ्रेंड्स मतलब ये जो डिफरेंस आ रहा है, मैं आपको इसका अभी टोटल डिफरेंस भी दिखाऊंगा। ये तो हो गई मेरी दो साल की Bond यील्ड। देखो फ्रेंड्स दो साल की Bond यील्ड देखो कहाँ ट्रेड करी, four point two zero three two पे। और आपको याद होगा कोविड के बाद, जब कोविड आया, कोविड के बाद अमेरिका के सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरें एकदम कम कर दी, तकरीबन जीरो पे चले गए थे। हम लोग जीरो इंटरेस्ट रेट के सिनेरियो में आ गए थे। तब तक Stock market ने बहुत तरक्की की, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार बाईस तक Bond यील्ड जीरो थी, Stock market ऊपर जा रहा था। फिर धीरे धीरे हमने टॉप कब बनाया फ्रेंड्स, आपको याद होगा दो हज़ार इक्कीस अक्टूबर में हमने टॉप बनाया, याद है आपको, तकरीबन सत्रह या अठारह तारीख, ये आती है हमारी सत्रह अठारह तारीख, यहीं पे Bond यील्ड ने अपना बॉटम बनाया। और Bond यील्ड जो तकरीबन zero point two five three zero थी, यहाँ से Bond यील्ड चार परसेंट पे आ चुकी है, सोलह सौ परसेंट का गेन हो चुका है एब्सोल्यूट टर्म्स में Bond यील्ड में। तो ये Bond यील्ड चल रही है चार परसेंट पे। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो दस ईयर की Bond यील्ड है वो कहाँ पे चल रही है। तो दस ईयर की जो Bond यील्ड चल रही है, आप देख के अभी हैरान हो जाओगे, वो चल रही है three point seven six nine. तो आइडियली क्या होना चाहिए, जब हम बाजार में किसी से शॉर्ट टर्म के लिए पैसा उठाते हैं तो मतलब आप दो साल की एफडी कराने जाओगे तो बैंक आपको कम ब्याज देगी, दस साल की एफडी कराने जाओगे तो बैंक आपको ज़्यादा ब्याज देगी, जनरली यही होता है। यहाँ क्या हो रहा है फ्रेंड्स, यहाँ तो उल्टा हो रहा है। दो साल की एफडी कराने जा रहा है अमेरिका में कोई इंसान तो उसको ज़्यादा ब्याज दरें मिल रही हैं, ज़्यादा दम लंबी टाइम की करा रहा है तो उसको कम ब्याज दरें मिल रही है। इसको बोलते हैं यील्ड इन्वर्जन। जब जब ये ऐसा हुआ है यूएस मार्केट में तब तक बड़ी मंदी आई है। मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, जब जब ये Stock market में हुआ है बड़ी मंदी आई है। और ऐसा नहीं है कि मंदी मतलब प्रोलॉन्ग रहेगी, हमेशा मंदी मंदी रहेगी, छः सात महीने चलती है, आठ दस महीने मंदी चलती है, उसके बाद दोबारा से Stock market स्टेबलाइज होता है और फिर लॉन्गर टर्म में Stock market ऊपर जाना शुरू कर देता है, क्योंकि जितने ग्लोबल फैक्टर्स हैं ये सेल्फ एडजस्टिंग होते हैं नेचर में। तो ये था फ्रेंड्स आज का एनालिसिस पूरा। होपफुली आपको एनालिसिस अच्छा लग रहा होगा डेली बेसिस पे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऑप्शन बॉक्स प्लेटफॉर्म पे इसी तरीके से ट्रेड करके वर्चुअल जो हम आपको 11 लाख रुपीस की करेंसी देते हैं उससे ट्रेड करो, सारे सेटअप समझो, ग्लोबल सेटअप समझो। ऑप्शंस में जो हम अपने जो कि हमारा प्लेटफॉर्म है वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको काफ़ी डेटा प्रोवाइड करते हैं। वहाँ पे आपको ऑप्शंस का एटीपी दिखता है, average trade price. Average trade price के अगर नीचे ऑप्शन ट्रेड कर रहा है तो खरीद के नहीं करना रहता काम। लॉन्ग अनवाइंडिंग दिखती है, शॉर्ट शॉर्ट बिल्डअप दिखता है, तो सब कुछ क्लियर कट समझ में आता है। एक न्यूबी भी बहुत ईजिली पैसा वहाँ पे कमा सकता है। तो पहले वर्चुअली प्रैक्टिस करो, उसके बाद रियल मैदान में उतरो और फिर अपना स्किल दिखाओ। तो signing off for today guys, hopefully आपको ये सारे वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे। फ्रेंड्स के साथ लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिए और हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आने वाले दिनों में आप और किस टाइप के वीडियोस देखना चाहते हैं। तो signing off for today friends, thank you.